Welcome दोस्तों टू न्यू वीडियो। दोस्तों आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जो कि नाइट में राइड करते हैं, स्कूटर हो सकता है, बाइक हो सकता है या फिर बाईसाइकिल भी हो सकता है। एंड उस नाइट राइड के दौरान सबसे जो बड़ा दिक्कत देता है वो है गाड़ी या फिर बाइक से आने वाला हाई बीम का लाइट। दोस्तों जो ऑपोजिट डायरेक्शन से गाड़ियाँ या फिर जो बाइक्स आते हैं उसका जो हाई बीम का लाइट है आंखों के ऊपर डायरेक्ट पड़ता है, अच्छे से कुछ दिखता भी नहीं है एंड बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग है वो एंड बहुत दिक्कत होता है सामने देखने में भी। एंड राइडिंग के टाइम आप तो समझ ही सकते हो रोड के ऊपर पूरा फोकस होना चाहिए, वो उस टाइम पे नहीं हो पाता है। एंड पीछे से अगर कोई हाई बीम का लाइट मारे तो भी वो मिरर के ऊपर रिफ्लेक्ट होकर थोड़ा बहुत तो तकलीफ देता है जब आप मिरर के ऊपर देखते हो। सो, इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए मैंने मंगाया है ये नाइट विजन ग्लास। तो चलिए इसको देख लेते हैं। बाय the way ये जो ग्लास है इसको मैंने पहले अनबॉक्स कर लिया है एंड यूज़ भी अच्छी तरीके से कर लिया है। ये सिर्फ आपको दिखाने के लिए। बाहर एक बॉक्स आता है वो मैंने घुमा दिया, उसके अंदर ये जो है ये केस आता है ये नाइट विजन ग्लास के लिए। सो, ये ग्लास भी देख सकते हैं, ये केस भी है एंड यहाँ पे लिखा हुआ है सिक्स मंथ्स ऑफिशियल वारंटी। जो वारंटी है उसके बारे में ई कॉमर्स साइट में कुछ देखने को नहीं मिला था, लेकिन यहाँ पे देखने को मिल रहा है सिक्स मंथ्स ऑफिशियल वारंटी। इनका जो कार्ड दिया गया है उस पर, और साथ ही साथ एक क्लीनिंग के लिए क्लॉथ दिया गया है, देख सकते हैं। दोस्तों ये जो नाइट विजन ग्लास है इसका जो ब्रांड है इसका नाम है इंटेलिलेंस एंड इस ग्लास का नाम इन लोगों ने रखा है नाइट राइडर, देख सकते हैं। दोस्तों मैंने कुछ दिनों तक इसको अच्छे से ट्राई किया एंड अभी मैं आपको बताऊंगा इसका पॉजिटिव और नेगेटिव। दोस्तों ये जो नाइट विजन ग्लास है देख सकते हैं मेरे आई से थोड़ा ही बड़ा है, सो अच्छे से फिट हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दोस्तों इसको मैं जस्ट फर्स्ट डे जब भी मैं इसको पहना थोड़ा सा अलग लग रहा था, सब कुछ थोड़ा येलोइश दिख रहा था। सो पहला दिन अच्छा गया। जो सामने का हाई बीम वाला लाइट आ रहा था मुझे पता चल लग रहा था अच्छे से कि जो लाइट है वो कम हो रहा है, उतना तकलीफ नहीं दे रहा है। बट जब भी मैं इसको ओपन किया मेरा सर दर्द करने लगा ऑन फर्स्ट डे। अभी सेकंड दिन इसको पहना, उस दिन भी अच्छे से मालूम चल रहा था कि ये काम कर रहा है। इवन जो दुकान में जो एलईडी लाइट लगा रहता है ना, अगर आप कोई मार्केट के अंदर से जा रहे हो, दुकान के अंदर एलईडी बल्ब लगा रहता है तो वो भी आपको मतलब उसकी तरफ आप देखोगे ना तो आपको येलो येलो दिखेगा। एंड नॉर्मल जो रहता है ना एलईडी बल्ब, उस टाइम आप उसके तरफ उतने अच्छे तरीके से मतलब देख नहीं सकते हो। मतलब देखोगे तो थोड़ा बहुत ऐसा लगेगा कि मतलब एक्सपोजर ज़्यादा लगेगा, लेकिन इसमें वो कम लगता है।
सो एंड पूरा ही जो सीन है पूरा ही ये थोड़ा येलो येलो कर देता है। सो सेकेंड दिन भी मैं इसको पहना, सेकेंड दिन भी मतलब इसका जो इफेक्ट है, मेन जो इफेक्ट है हाई बीम को लो करना, मतलब उसका जो प्रॉब्लम होता है देखने में उस टाइम पे अगर हाई बीम का लाइट आपको आपके आइज़ के ऊपर पड़ रहा है तो वो उसको कम करता है। वो काम में ये एकदम माहिर है, ये एकदम अच्छे से करता है। मैं थोड़ा सा टॉपिक से भटक गया, मैं जो बताना चाहता था सेकेंड दिन भी ये अच्छे से काम किया एंड इसको जब ओपन किया सेकेंड दिन तभी इरिटेशन हुआ, बट वो हल्का। फर्स्ट दिन इरिटेशन थोड़ा ज़्यादा था, सेकेंड दिन कम, एंड जब भी थर्ड दिन में इसको पहना उस दिन भी अच्छे से काम किया एंड थर्ड दिन कोई इरिटेशन नहीं था एंड फोर्थ फिफ्थ ऐसा इरिटेशन एकदम भी नहीं। आप चार पाँच दिन इसको पहनोगे आपका हैबिट हो जाएगा। एंड एक चीज़ मैं देखा है ये बहुत अच्छे से जो चीज़ करता है आ, मतलब आप इसको पहनोगे ना तो ऐसा लगेगा कि आपका जो रोड के ऊपर जो कंसंट्रेशन है वो 200% हो गया है, डबल हो गया। मतलब इतना, मतलब ये आपका कॉन्फिडेंस को बूस्ट करता है। दोस्तों हम लोग जब नॉर्मली रहते हैं ना, आइस ऐसा कभी-कभी क्लोज होते रहता है जिससे कि आइस को थोड़ा रिलैक्सेशन मिलता है, आइस जो है वो वेट रहता है। बट जब भी हम एकदम कंसंट्रेशन से मान लीजिए Laptop के ऊपर, डेस्कटॉप के ऊपर कोई काम कर रहे हैं या फिर कोई मूवी देख रहे हैं, तो ऐसे जो पलके हैं वो ऐसे मतलब बंद नहीं होता है, एकदम कंसंट्रेशन से वो मूवी देख रहे हैं या फिर कंसंट्रेशन से काम कर रहे हैं घंटे के बाद घंटे, ये चीज़ होता है। एंड ये वही काम को करता है रोड के ऊपर। दोस्तों जो Laptop के ऊपर या फिर जो मतलब मान लीजिए कोई थिएटर हो या फिर टीवी के ऊपर हो, आप मूवी देख रहे हो, तो उस टाइम पे दोस्तों वो जो है वो सही नहीं है। आइज़ ऐसा बंद करना चाहिए जिससे कि आइज़ थोड़ा वेट भी रहे, आइज़ को थोड़ा रिलैक्सेशन भी मिले, वो चीज़ हो। लेकिन रोड के ऊपर दोस्तों कंसंट्रेशन फुल रहना चाहिए। ये पहनने के बाद मैं देखा है आइज़ ऐसा एक बार भी बंद नहीं, ऐसे बंद नहीं होता है, एकदम फुल कंसंट्रेशन मोड जो है वो ऑन हो जाता है नाइट राइड के टाइम में। एंड ये बहुत ज़्यादा हेल्प करता है दोस्तों। रोड के ऊपर फुल कंसंट्रेशन होना चाहिए। आइस में अगर थोड़ा सा भी स्ट्रेन आए तो फिर चलेगा, बट मतलब आपका ज़िंदगी का सवाल है तो रोड के ऊपर जो कंसंट्रेशन है वो फुल्ली एकदम रहना चाहिए। सो ये अपना काम बहुत अच्छी तरीके से करता है। दोस्तों जर्नी के दौरान मैं इसको रिकॉर्ड तो नहीं कर सका, बट मैं इसका जो एक एग्जाम्पल है थोड़ा दूर से ही सही मैं दिखा देता हूँ कैसा ये दिखता है, कैसा ये काम करता है। आपको शायद उतना अच्छे से समझ में ना आए क्योंकि मैंने मोबाइल से रिकॉर्ड किया है एंड मोबाइल आपको पता ही है ऑटोमेटिक जो एक्सपोजर है वो एडजस्ट कर लेता है, लेकिन फिर भी एक सैम्पल वीडियो आप देख ही लीजिए।
मैंने जब इसको ख़रीदा था, मैंने ई कॉमर्स साइट में इसका जो पॉजिटिव पॉइंट है वो भी पढ़ा था, जो लोग नेगेटिव रिव्यूज़ दिए थे वो भी मैंने पढ़ा एंड मैंने खुद इसको एक्सपीरियंस किया। हाँ, पहले के कुछ दिनों में, मेरा तो दो दिन ही हुआ, पहले के दो दिनों में आपको थोड़ा सा आइज़ में इरिटेशन होगा। हाँ, जब तक पहनोगे तब तक इरिटेशन नहीं होगा, तब तक मतलब कोई ऐसा स्ट्रेन नहीं लगेगा। बट मतलब मान लीजिए आप एक घंटा पहने हो, उसके बाद जब ओपन करते हो ना तो दिक्कत उस टाइम पे आता है, दूसरा टाइम पे नहीं आता। जब तक पहने हो एकदम सही है, कुछ नहीं है, फुल कॉन्सेंट्रेशन। एंड मैं जो बताना चाह रहा था, ये लाइट को थोड़ा कम करता है। आपका जो हेडलाइट है बाइक का या फिर स्कूटर का जो हेडलाइट है, आप नॉर्मल मोड पे देखो एंड इसको पहन के देखो, एक्सपोजर थोड़ा कम लगेगा, डेफिनेटली कम लगेगा। आप ट्राई करके देखो, सो आपको ये अच्छे से समझ में आएगा। नाइट राइडिंग के लिए आ, मैं ऐसा नहीं बोलूँगा कि चारों साइड ये जो है उजाला उजाला कर देता है एकदम, वैसा नहीं है। हाँ, थोड़ा सा फ़र्क तो पड़ता है, लेकिन जब एकदम डार्क हो जाए ना, एकदम डार्क मतलब ब्लैक, तो उस टाइम पे ये जो चीज़ करता है ये हाई बीम से बचाता है, जो कि सबसे इम्पोर्टेंट बात है। दोस्तों, इंडिया में तो आपको बहुत सारे ब्रांडेड कंपनी के अच्छे अच्छे सनग्लासेस दिखने को मिल जाएंगे, बट नाइट विजन ग्लास बहुत कम कंपनी के अच्छे दिखने को मिलते हैं एंड वो भी बहुत से कम आपको ऑप्शन दिखने को मिलेंगे बजट में। सो ये बजट में भी आपका फिट बैठेगा। मेरे ख्याल से ये एक पैसा वसूल प्रोडक्ट है। इसको फर्स्ट डे यूज़ करो, थोड़ा सा इरिटेशन होगा, सेकंड डे थोड़ा सा इरिटेशन होगा, और एक दो दिन यूज़ करके देखो जो इरिटेशन है वो चला जाएगा। एंड अभी तो मैंने बीच में कम से कम तीन दिन इसको पहना भी नहीं था, आज फिर से पहना, बट आज कोई इरिटेशन नहीं। इसको ओपन करने के बाद भी कोई इरिटेशन नहीं। सो जब भी आप हैबिचुएटेड हो जाओगे ना, सच में ये जो चीज़ है ये बहुत बढ़िया लगेगा। एंड अगर आप नाइट राइड करते हो तो बॉस ये चीज़ एक वैल्यू फॉर मनी चीज़ है। दोस्तों, मैं इस प्रोडक्ट का आपको सिर्फ पॉजिटिव पॉइंट नहीं बताया, नेगेटिव पॉइंट भी बताया है। अभी आप डिसाइड कीजिए। इस प्रोडक्ट का Best buy Link मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप चाहे तो वो Best buy Link पे क्लिक करके सबसे अच्छे प्राइस में इसको परचेस कर सकते हैं। Thank you guys for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, क्योंकि बहुत सारे नए वीडियोस आने वाले हैं।